नमस्कार, मैं प्रियरंजन और आप देख रहे हैं Traders Dream. आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे विप्रो स्टॉक के बारे में। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसका जो क्लोजिंग रहा था वो पॉजिटिव रहा था और आगे क्या ट्रेंड है, क्या न्यूज़ है, सभी पॉइंट्स को डिस्कस करें। इससे पहले I hope कि आपने प्रीमियम टेलीग्राम ज्वाइन कर लिया है जो कि बिल्कुल फ्री है। वीडियो पसंद आए तो चैनल वीडियो को शेयर करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहे तो अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और इसके साथ ही दोस्तों में चैनल शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, ऑप्शन ट्रेडर मार्केट साइंटिस्ट के चैनल को विजिट कर सकते हैं। यहां देखेंगे तो जो विप्रो एडीआर है उसकी जो क्लोजिंग रही थी वो पॉजिटिव रही थी। एक बार आज के क्लोजिंग को भी देखेंगे अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हैं। यहां देखेंगे कि JP Morgan CEO Dimon says banking crisis is not over yet, repercussion looming, यानी कि जो हमने देखा था बैंकिंग क्राइसिस और जो इंडियन IT stock थे उसके एक्सपोजर यूएस बैंकिंग में काफ़ी ज़्यादा था, जिसके कारण काफ़ी गिरावट दिखा भी था। और जिस प्रकार से ये मुझे एक सीक्रेट खबर दिख रहा है और जिस प्रकार से इसके कंज्यूमर केयर एक्सपेंड होते हुए दिख रहे हैं, ये वाकई काबिल तारीफ है। और एफ वाई ट्वेंटी थ्री के सेल्स टेन थाउजेंड करोड़ के रहे हैं, जो कि काफ़ी फिनोमिनल रहा है। वॉल्यूम अभी भी देखेंगे तो काफ़ी लोअर वॉल्यूम दिख रहा है। फिफ्टी सिक्सटी लाख के ऊपर के वॉल्यूम को एक बार ध्यान देंगे, वहां से एक बड़ा ब्रेकआउट भी दिख सकता है। डिलीवरी कंटिन्यूअस बेहतर तो दिख रही है, लेकिन टेक्निकली अभी भी अंडर परफॉर्म ही है। तो मुझे लगता है कि ये जो कंटिन्यूएशन का है, अगर आप चाहें इस स्टॉक में तो मेरा जो ये मानना है कि three fifty eight sixty six के बीच का बाइंग जोन हो सकता है विद एसएल बिलो 358, और एक बार ऊपर की तरफ 375 और 396 के दो लेवल दिख सकते हैं, और इसको सस्टेन करता है तो 420 तक का लेवल भी एक्सपेक्टेशन है। और हमने देखा भी था कि एचडीएफसी सिक्योरिटी की तरफ से 440 के लेवल दिए गए थे। बाकी थोड़ा बहुत खुद से भी एनालाइज करेंगे बाइंग सेलिंग करने से पहले।